आज अपने सारे दोस्तों के लिए मैं लेके आया हूँ एक बहुत ही क्लासिक और उम्दा ब्रांड के after shave lotion का रिव्यू, और उस ब्रांड का नाम है Old Spice. और Old Spice के after shave lotion का जिस वेरिएंट का हम लोग रिव्यू कर रहे हैं उसका नाम है ओरिजिनल, जिसके वेरिएंट का नाम है। इसके दो अदर वेरिएंट्स भी आते हैं मार्केट में, एक आता है मस्क और एक आता है लाइम। टू थर्टी फाइव रुपीज़ में आपको इसका प्राइस मिल जाएगा रिटेल में। रिटेल से अगर आप लेते हैं तो दो सौ पैंतीस रुपये आपको इसका प्राइस पड़ेगा, ये आप देख सकते हैं। और after shave lotion की जो क्वांटिटी है वो आपको डेढ़ सौ एम एल की मिल जाएगी। वन फिफ्टी एम एल की क्वांटिटी आपको इस आफ्टर शेव में मिल जाएगी। अब आप ये समझ लीजिए, मार्केट में जितने दूसरे ब्रांड के आफ्टर शेव्स हैं वो हंड्रेड एम एल के कंटेंट में आते हैं, ये आपको मिल रहा है वन फिफ्टी एम एल का। Old Spice जो है ये प्रॉक्टर एंड गैम्बल कंपनी इसको बनाती है, इसकी ओनर है। 1936 में आप समझ लीजिए ये इंट्रोड्यूस हुआ था मार्केट में, और तब से ये चला आ रहा है आज तक। समझ लीजिए 2020 चल रहा है और अभी तक ये ब्रांड वैसे ही चला आ रहा है और उतनी ही पॉपुलैरिटी इस ब्रांड की है। अब इसकी जो फ्रेगरेंस की बात हम अगर करते हैं तो फ्रेगरेंस आप समझ लीजिए किसी भी परफ्यूम और कोलोन से कम नहीं है। इस after shave lotion में atomiser आया है, इन्होंने दिया है। atomiser का मतलब है विद स्प्रे। ये जो नोजल आपको दिख रही है ये नोजल आपको atomiser में ही मिलेगी, तो ये ध्यान रखिएगा जब आप इसको खरीदने जाएं तो ये after shave lotion के नीचे जो atomiser लिखा हुआ है इसको देखकर ही खरीदें, क्योंकि दो प्रकार से आते हैं। एक होता है सिर्फ after shave lotion जिसमें आपको ये स्प्रेयर नहीं मिलेगा, और एक आता है atomiser जिस जो आप लोग सामने देख रहे हैं, तो जिसमें atomiser होगा उसी में आपको स्प्रे मिलेगा, जिसमें नहीं लिखा होगा उसमें स्प्रेयर नहीं मिलेगा। बाकी ओरिजिनल, मस्क और लाइम तीन तीन तरीके के वेरिएंट तो आपको मार्केट में मिलेंगे ही, तो इस चीज़ का आप लोग ध्यान दीजिएगा। और वैसे तो Old Spice का after shave lotion भी आता है, Old Spice के आपको डीओ भी मिल जाएंगे, बॉडी वॉश भी मिल जाएंगे, एंटी पर्सपिरेंट्स भी आते हैं और बाथ सोप वगैरह भी आते हैं, और बहुत ही उम्दा और बहुत ही अच्छी क्वालिटी रहती है इनकी, क्योंकि साबुन वगैरह भी मैंने इस्तेमाल करके देखा हुआ है। वो जल्दी मिलते नहीं है रिटेल पे तो बिल्कुल मिलेंगे ही नहीं ये सब, लेकिन एक बार मैंने यूज़ किया है, बहुत ही बढ़िया क्वालिटी रही। तो ये जो नोज़ल आप देख रहे हैं, नोज़ल से ये रहता है कि जब आप दाढ़ी बना के आएंगे और स्प्रे करने में ये रहता है कि बहुत जल्दी वो after shave lotion फैलता है स्किन पे, हाथ लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। वैसे भी दाढ़ी बना के आएंगे तो ऐसे ही चलता रहता है, और रेजर बन रेजर बन से ईचिंग वगैरह होती, खिंचाव वगैरह होता है, तो after shave lotion तो हम लोग लगाते ही हैं। तो ये चीज़ रहती है, स्प्रे से फ़ायदा रहता है। एक विदाउट स्प्रेयर वाला आता है, उसमें एक ढक्कन होता है लाल कलर का, उसको अपने हटाएंगे, फिर उसको हाथ में फैलाइए, तब जाके चेहरे पर लगाइए।
स्प्रे से क्या रहता है, आपका टाइम बचेगा, तुरंत आप डायरेक्ट अपनी स्किन पर अप्लाई कर सकेंगे। तो इसको परफ्यूम और कोलोन इसलिए कहा मैंने क्योंकि कई बार ऐसा हुआ है कि मैंने इसको कपड़ों पर भी लगा के देखा है, तो इसकी लॉन्जेविटी तो नहीं कहना चाहिए क्योंकि after shave lotion है, लेकिन मैं कहूँगा इस चीज़ को क्योंकि कपड़े पे भी अगर आप लगा देंगे तो अप टू टू आवर्स आपको समझ लीजिए इसकी परफॉर्मेंस मिलेगी। और बहुत ही बढ़िया महक है, महक एकदम क्लासिक है, जमाने से ज़माने से चली आ रही है और आज भी इसकी महक बिल्कुल भी फ्रेगरेंस में कंपनी ने कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया है, ना ही क्वालिटी में किया है। इसकी महक बिल्कुल उसी तरीके से चली आ रही है। मुझे याद है मेरे फादर भी इस, इसको यूज़ करते थे और जब वो दाढ़ी बना के निकलते थे इसको लगाने के बाद तो बहुत बढ़िया स्मेल आती थी और आज तक भी वही स्मेल बनी हुई है। तो आज ऐसे ही मूड हुआ, गया मार्केट में और इसको मैं परचेस करके लाया हूँ। टू थर्टी फाइव में मुझे मिल गया था और बहुत ही बढ़िया इसकी फ्रेगरेंस बहुत अच्छी है। और बस एक चीज़ की कमी है फ्रेंड्स इसमें कि इसमें जब आप दाढ़ी बना के आएंगे और जब इसको अप्लाई करेंगे तो एक बर्निंग सेंसेशन है, मतलब जलेगा आपको चेहरे पे। अगर इसमें कूलिंग इफेक्ट होता तो फिर तो हंड्रेड में आप इसको वन हंड्रेड टेन दे सकते थे। After shave lotion लाजवाब था। फिलहाल ठीक है, अगर बर्निंग सेंसेशन आप झेल सकते हैं तो फ्रेगरेंस का मज़ा उठाइए, फ्रेगरेंस बहुत बढ़िया है और जाकर इसको रिटेल से खरीदिए या ऑनलाइन मंगा सकते हैं और एंजॉय कीजिए क्लासिक फ्रेगरेंस का। और बढ़िया है ब्रांड, कहीं सब आप लोग जानते ही हैं इसको। और तीन वेरिएंट रहेंगे, ओरिजिनल, मस्क और लाइम। और तीनों में आप ये जान लीजिए कि ओरिजिनल जो वेरिएंट है उसकी महक सबसे अच्छी है और सबसे बढ़िया महक है ओरिजिनल, इसीलिए इस वेरिएंट को नाम दिया ही गया है क्योंकि जो पहले जब इंट्रोड्यूस हुआ था तो जो स्मेल थी, जो फ्रेगरेंस थी, वही इसी वेरिएंट में आपको मिल जाएगी। तो आराम से परचेस कीजिए और मज़ा उठाइए एक after shave lotion का भी, कोलोन का भी और एक तरीके से परफ्यूम भी कह सकते हैं। हो सकता है कुछ लोग कहें कि अरे भाई ये तो after shave lotion है और ये कह रहे हैं कि बॉडी स्प्रे की तरह आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो ये आपकी चॉइस है, आप मत यूज़ करिए, आप सिर्फ after shave lotion की तरह यूज़ करिए। आप इसको कपड़े पे लगा लीजिए और एंजॉय कीजिए क्लासिक फ्रेगरेंस। मत लगाइए आप उसको चेहरे, मतलब चेहरे पे तो लगाएंगे ही, after shave lotion है तो अगर बॉडी स्प्रे की तरह नहीं यूज़ करना है तो कपड़ों पे लगा के देख सकते हैं, हैंकी में लगा सकते हैं। आपको परफॉर्मेंस में डेफिनेटली कह रहा हूँ बहुत अच्छी मिलेगी और इसकी महक बहुत अच्छी आती है, फ्रेगरेंस बहुत बढ़िया है, उम्दा फ्रेगरेंस है और कॉम्प्लीमेंट्स भी आपको मिलेंगे। Old Spice की फ्रेगरेंस आज भी बिल्कुल लाजवाब है, कहीं से भी कंपनी ने कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया है, ना ही अपनी क्वालिटी में और ना ही फ्रेगरेंस में। तो ये चीज़ आप देखिए और एंजॉय कीजिए Old Spice की ओरिजिनल फ्रेगरेंस को। तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और कमेंट कीजिएगा और मेरे बताने के तरीके में, एक्सप्लेनेशन में अगर कोई गलती हुई हो तो वो भी मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।